हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये वॉल पुट्टी बची हुई थी और कुछ काम हुआ था तो ये गीली हुई थी, उसमें काम करने में बच गई थी। तो अभी रात का समय हो रहा है तो मैं सोच रही थी कि इसका मैं क्या करूँ। तो फिर मेरे पास कुछ ये टूटा हुआ एक कटोरा था और कुछ बोतल हैं और कुछ डब्बे हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि वॉल पुट्टी ख़राब जाएगी तो इससे मैं कुछ प्लांटर तैयार करती हूँ और कुछ डीआईवाई बना करके तैयार करती हूँ फ्रेंड्स। तो देखती हूँ बनने के बाद ये कैसे लगेंगे। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल में जो भी है मैं उसी के ऊपर वॉल पुट्टी लगा करके अभी रख दूँगी, क्योंकि नहीं रखूँगी तो वॉल पुट्टी जम जाएगी और ये सारी ख़राब हो जाएगी, फिर इसको मुझे फेंकना ही पड़ेगा। तो फेंकने के बदले जो है थोड़ा सा टाइम दे करके मैं इस वॉल पुट्टी को अपनी कामयाब कर लूँगी और इससे देखते हैं क्या क्या बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। तो फ़िलहाल तो मैं इन पर लगा लेती हूँ सब पर, पहले इसके ऊपर लगाऊँगी। तो मैंने सीधा डायरेक्ट इसी तरह से लगा दिया है धीरे धीरे करके। उसके बाद ये दो तीन मटकी रखी हुई है फ्रेंड्स, तो मैं कुछ मटकी के ऊपर भी लगा दूँगी, बाद में इनके मटकी प्लांटर बना लूँगी। और ये देखिए यहाँ पर कुछ डब्बे हैं, ये बोतल हैं और ये एक ढक्कन पड़े हुए थे मेरे पास, तो मैंने उनको इनके ऊपर लगा के इनके ऊपर भी इस तरीके से लगा दिया है। तो जो भी मेरे दिमाग में आ रहा था मैं इस टाइम वही कर रही थी, क्योंकि जो भी सामान बचा हुआ था मैं उसी से ही इस चीज़ को बना करके तैयार कर रही थी। तो ये सभी वेस्ट हैं और वेस्ट को मुझे किस तरीके से कामयाब करना है मैं वो आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने सबसे पहले ले ली मटकी, और मटकी को मैं जो है ये आता है रेगमार, तो ये रेगमार का एक टुकड़ा मेरे पास पड़ा हुआ था फ्रेंड्स। तो इस रेगमार से मैं इसको अच्छे से रगड़ के बिल्कुल एकदम प्लान बना दूँगी घिसकर, तो ये बिल्कुल इसमें फिनिशिंग आ जाएगी, क्योंकि उस टाइम वो ज़्यादा पतली थी तो मैंने बड़े आराम आराम से उसको लगाया था। तो थोड़ा बहुत जो है इधर उधर इसका ऊपर नीचे हो जाता है, तो इसीलिए इसको मैं इसे रेगमार से घिस के अच्छे से प्लान कर दूँगी। बिल्कुल ये देखिए एकदम अच्छे से प्लान हो गई है, और इसके जो किनारे हैं उसको भी इस तरीके से कर लेंगे। ये मोटे वाला वॉलपेपर है क्योंकि ये मिस्त्रियों का ही बचा हुआ है, तो मैंने उसी से इसका उसी का ही यूज कर लिया है फ्रेंड्स। और इसको हमने जो है कपड़े इससे कागज़ से ही साफ़ कर लिया है, ये देखिए। तो मैंने ग्लू गन को लगा के रखा हुआ है गर्म होने के लिए, तो इसके ऊपर मैं लगा लूँगी कांच के ये शीशे मेरे पास बचे हुए थे, मैंने पहले भी एक पॉट बनाया था तो उस पॉट की मैंने वीडियो भी डाल रखी है फ्रेंड्स। वो बड़ा पॉट है तो उसी के बचे हुए अभी रखे हुए थे, तो आज ये मैं इस तरीके से यूज कर लूँगी। तो देखते हैं ग्लू गन से मैं इनको चिपका रही हूँ तो ये चिपकते हैं कि नहीं।
तो ग्लूगन की मदद से चिपकाए फ्रेंड्स, लेकिन उससे अच्छे से नहीं चिपकते हैं, क्योंकि वो फिर बार बार उतर रहे हैं तो वो मेहनत बेकार जाएगी तो इसीलिए मैंने ले लिया है फेविकोल। अब मैं फेविकोल से इनको चिपकाऊँगी इस तरीके से। तो फेविकोल से हम इनको लगा लेंगे। जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो, जैसे भी आपका मन में डिज़ाइन आ रहा हो, वही आप बना सकते हैं। तो मैं इस तरीके से लगा रही हूँ। मेरे पास इस तरह के मिरर पर रखे हुए थे तो मैं इन्हीं को लगा रही हूँ। मैंने बीच में बड़े वाला लगा लिया है और साइड में ये इस तरीके के लगा दिए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स धीरे धीरे लगकर ये तैयार हो जाएँगे। क्योंकि ये जो है इतनी जल्दी नहीं सूखते हैं, थोड़ा टाइम लेते हैं तो बड़े ही हमें पेशेंस के साथ इन्हें लगाना है धीरे धीरे करके। जो हम वॉल पुट्टी में गीली में ही लगा देते हैं फ्रेंड्स, वो जल्दी से लग जाते हैं, लेकिन ये मैंने पहले उसको करके रखा था, उसके बाद में लगा रही हूँ। तो लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, लेकिन इसको धीरे धीरे करके हम लगा लेंगे। देखिए, थोड़ा सा टाइट अपने आप धीरे धीरे होने लगेगा। तो इसी तरह से मैं इसके चारों तरफ़ लगा दूँगी। तो ये देखिए सब चारों तरफ़ मैंने लगा के तैयार कर लिए हैं और जो थोड़े बहुत इधर उधर खिसक गए थे तो उनको थोड़ा सा हाथ से मैं सही कर दूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि गीला होने की वजह से हमारे जो मिरर है वो थोड़ा इधर उधर हो जाते हैं, लेकिन उनको हम सही तरीके से फिर से कर लेते हैं, क्योंकि गीले हैं तो अभी हो जाएँगे, सूखने के बाद ये नहीं होते हैं। तो मैंने इसकी किनारे के ऊपर भी ये देखिए मैंने इस तरीके से लगा दिए हैं, तो एक ये सुंदर सा पोट हमारा बन के तैयार हो जाएगा। और अब मैंने ये वाला कटोरा ले लिया है और इसको भी मैं जो है रेगमार से प्लान कर दूँगी, थोड़ा सा ऐसे ही घिसने के बाद ही प्लान हो जाएगा, क्योंकि अभी तो ये अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन बाद में ये ये देखिए इस तरीके से हमारा बिल्कुल जहाँ से भी ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है तो ये सारा बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इसमें कोई भी आपके पास रेगमार हो तो वो भी वही काम कर देता है। देखिए खूब अच्छे से ये काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि मैं जो भी अपना पोट बनाती हूँ मैं एक्स्ट्रा चीज़ों का ही यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए जो भी मेरे पास है तो मैं उसी से इसको बना रही हूँ। तो इस पर भी फेविकोल की मदद से ये जो है चिपका दूँगी इसके ऊपर इसी से जो मेरे पास हैं। तो इस पर फ्रेंड्स जो गोल वाले हैं वो लगाऊँगी, कुछ गोल वाले भी बचे हुए थे तो ये वाले लगा लेंगे हम।
इस तरह से इसके छोटे छोटे से पैकेट भी आते हैं फ्रेंड्स, जितने हमें ज़रूरत हो हम उतने ही ला सकते हैं। और ये बड़ा पैकेट भी आता है इसका आधी किलो का, एक किलो का, तो जितनी आपकी ज़रूरत हो उतना आप ले सकते हैं। कई बार हम बड़े पैकेट ले आते हैं और काम करने के बाद वो बच जाते हैं, तो फिर वो कहीं ना कहीं हमारे बार बार काम करने में यूज कर लेते हैं। वो हमें सस्ते भी पड़ते हैं जो हम बड़े पैकेट लेते हैं, और जो हम छोटे पैकेट लेते हैं फ्रेंड्स वो महंगे पड़ते हैं। तो इसी तरीके से जो है आप इसके चारों तरफ लगा लेंगे। और इनको लगाने के बाद फ्रेंड्स जब हम कलर कर लेंगे तो कलर करने के बाद ही जो हमारे मिरर होते हैं गंदे हो जाते हैं, थोड़ा बहुत इनके ऊपर लग जाता है, तो उनको हमें कपड़े से या अखबार से धीरे धीरे करके सबको साफ़ करना होता है अच्छे तरीके से जब ये सूख जाए। तो ये देखिए मैंने पीओपी का जो कलर होता है गोल्डन कलर, ये बचा हुआ था, कप में ऐसे ही रखा हुआ था, ये देखिए, तो मैं इसी का ही यूज कर लूँगी। तो ये जो है अगर मैं इसका यूज नहीं करूँ तो ये ऐसे ही रखा रखा सूख जाएगा। तो मैं इस प्लांटर के ऊपर इसको यूज करूँगी फ्रेंड्स। तो ये बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। ये गोल्डन कलर है, गोल्डन गोल्डन कलर तो वैसे भी जो है सबके ऊपर अच्छा लगता है। और ये पीओपी वाला है तो इसमें शाइनिंग है, शाइनिंग वाला कलर है ये। तो ये देखिए, तो इस तरीके से छोटे ब्रुश से मैंने इसको आराम आराम से इसके ऊपर मैं कर लूँगी पूरे में। तो ये हमारा एक बहुत ही अच्छा प्लांटर भी बन जाएगा और एक डेकोरेट डेकोरेट कभी हम इसको से कर सकते हैं। ये अच्छा एक अंदर रखने के लिए भी हमारा एक डेकोरेट पीस बन जाएगा। तो इसको मैं अंदर भी रख सकती हूँ और बाहर तो खैर नहीं रखूँगी क्योंकि ख़राब हो जाएगा बाहर तो ये। तो इसको मैं अंदर ही रख लूँगी, इसके अंदर प्लांट लगा करके। तो इसके किनारे पे भी हम अच्छी तरीके से कर लेंगे।
देखिए पूरे पे कलर हो गया है और होने के बाद ये कितना अच्छा लग रहा है। फ्रेंड्स, जो भी इसके ऊपर ये कलर लगा है ना, सूखने के बाद हम उस कलर को पूरे को साफ़ कर देंगे। साफ़ करने से जो है मिरर फिर ज़्यादा सुंदर लगेंगे क्योंकि अभी गंदे हो रहे हैं। इसी तरह से हमें इस कटोरे के ऊपर भी हम कलर कर लेंगे। और ये दो प्लांटर मेरे बन गए हैं फ्रेंड्स, लेकिन मैं इनको जो है एक ही मैं यूज करूँगी। तो इसके कई डिज़ाइन से ये यूज में आ सकता है, इसको हम अलग अलग तरीके से भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने जिस तरीके से किया है मैं वो आपको दिखा रही हूँ। तो ये मटकी वाला जो प्लांटर है इसको मैं नीचे रख लूँगी। ये देखिए बन के तैयार हो गया और सूख भी गया है ये। तो इसको मैंने इस तरीके से नीचे रखा और इसके ऊपर ये वाला जो प्लांटर है इसको मैं इसके ऊपर रख दूँगी। मैं इसके ऊपर इसको चिपकाऊंगी नहीं क्योंकि जो है फिर दोबारा से अगर इसको मुझे चेंज करना होगा तो मैं इसको चेंज कर सकती हूँ। इसको मैं जो है ऊपर वाले कटोरे कटोरे को उल्टा करके रख के उसके ऊपर मटकी रख के भी इसको प्लांटर ऐसे भी बना सकती हूँ और इस तरीके से भी बना सकती हूँ। तो इसके अंदर मैं ये देखिए विष्णु कमल का जो मेरा पौधा है ये इस छोटे से पोट में लगा हुआ है, तो मैं इसको ही इसी तरीके से इसके अंदर रख दूँगी। और ये देखिए एक ये जो मेरे पास स्टोन है, कुछ कलरफुल स्टोन रखे हुए तो, तो मैं इनको भी इसके अंदर इस तरीके से डाल दूँगी। अगर आपके पास सफ़ेद वाले स्टोन हो वो भी अच्छे लगते हैं, वो ज़्यादा और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर वाइट कलर के होते तो मेरे पास वो नहीं है, मेरे पास अभी ये कलरफुल है तो मैं अभी इन्हीं को ही इसके अंदर लगा दूँगी। इसके अंदर दो छोटे छोटे प्लांट और भी निकल रहे हैं तो उनको भी मुझे अलग अलग करना है, लेकिन मैं अभी नहीं कर रही हूँ तो मैंने उनको अभी इसी तरीके से यहाँ पर रख दिया है। तो मेरे प्लांटर बनने के बाद फ्रेंड्स कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और जितना भी आपके पास वेस्ट मटेरियल है उसका आप मेरी वीडियो में देख करके अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। तो मैंने बहुत सारे जो है वेस्ट मटेरियल का यूज किया है अपने हर वीडियो में, मेरा जो है आपको अधिक से अधिक वेस्ट का ही यूज आपको दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। तो ये देखिए बनने के बाद ये देखिए कैसा लग रहा है। तो इसको मैं यहीं पर रख दूँगी। ये देखिए कितना सुंदर यहाँ पर रखा हुआ है, ये लगेगा। यहाँ पर मुझे कुछ और भी पीस रखने हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, बना करके यहाँ पर लगाऊंगी जब उसके बाद। तो ये देखिए कैसा लग रहा है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से आप थोड़ी सी मेहनत करके अच्छे अच्छे प्लांटर तैयार कर सकते हैं और अपने घर को और अपने बगीचे को सुंदर बना सकते हैं। देखिए इसको मैंने बीच में बिल्कुल सेंटर में रख दिया है, तो वहाँ पर ये कैसा लग रहा है। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगले डीआईवाई के साथ। Okay bye.